Hello my dear student, welcome to my YouTube channel Shiksha with Asha. जैसे कि आप सभी लोग जानते ही हैं, मैं आपको geography सीरीज़ कंप्लीट करवा रही हूँ। तो ये है हमारा geography सीरीज़ इलेवेंथ क्लास की सेवन chapter, ठीक है, जिसका लेक्चर नंबर हम टू आज पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं फिर से एक बारी। जब चैनल की ढाल प्रवणता अत्यधिक मंद हो जाती है, मतलब कम हो जाती है, तो नदी में पानी का प्रवाह भी धीमा होता हुआ आपको नजर आएगा। इसके पश्चात कटाव अधिक होता है, मतलब पेड़ पौधों की कटाव अत्यधिक होने लगी है। नदी तटों पर थोड़ी सी अनियमितताओं भी धीरे धीरे मोड़ों के रूप में परिवर्तित होते जा रही है, मतलब इसमें मोड़ आते जा रहे हैं। यह मोड़ नदी के अंदरूनी भाग में जलोढ़ जमाव के कारण भी गहरे होते जा रहे हैं और यहाँ पर गड्ढे भी बनते जा रहे हैं। भारी किनारे अपरदित होते जा रहे हैं। अगर अपरदन, निक्षेपण और निम्न कटाव न हो तो ना ही अपरदन हो, ना ही निक्षेपण हो, ना ही कटाव हो, पेड़ों की कटाई हो, तो सर्प की प्रवृत्ति कम होती हुई प्रतीत होगी। बड़ी नदियों के विसर्प में अवतल किनारों पर सक्रिय निक्षेपण होता है और उत्तल किनारों पर उद्योगमुखी, जिसे अंडर कटिंग कहते हैं, वो होता हुआ प्रतीत होता है। अवतल किनारे कटाव किनारों के रूप में भी जाने जाते हैं। इसके पश्चात अत्यधिक अपरदन तीव्र कगार मतलब स्टेप ची लीफ के रूप में परिवर्तित होता जा रहा है। उत्तल किनारों का ढाल मंद होता जा रहा है और विसर्पियों के गहरे छल्ले के आकार में ये विकसित होते जाने के या अंदरूनी भाग में अपरदन के कारण करते जा रहे हैं, जिसे हम गोरख झील मतलब ऑक्सबो लेक बन जाती है। इसके कारण एक नदी बनती हुई प्रतीत होती है। अब हम पढ़ेंगे गुमंती नदी, बैरिड चैनल। यदि नदी द्वारा प्रवाहित नद भार का निक्षेपण उसके मध्य में लंबी रोधिका के रूप में हो जाता है तो नदी धारों को शाखाओं में विभाजित करता है। मतलब इसे अगर कोई नदी आ रही है तो उसको दो भागों में विभाजित कर देगा। ये प्रवाह किनारों पर क्षैतिज अपरदन करता है। नदी घाटी की चौड़ाई बढ़ने पर और जल आयतन कम होने पर भी ये प्रवाहित जलोढ़ अत्यधिक मात्रा में एक क्षैतिज अवरोध के रूप में द्वीप की भांति निक्षेपित हो जाती है और मुख्य जलधारा कई भागों में बढ़ जाती है। गोमती नदी प्रारूप के तटों पर अपरदन निक्षेपण आवश्यक होता है। जब ये नदी जल में जब नदी में जल की मात्रा बहुत कम होती है, मतलब बहुत ही कम होती है, तो जलोढ़ अधिक हो जाती है तथा तब चैनल में ही तब चैनल में ही रेत, मिट्टी, बजरी आदि की लंबी अवरोधिकाओं का जमाव हो जाता है। नदी चैनल कई जल वितरकाओं में बट जाती है। जब प्रवाह की ये वितरकाएँ आपस में मिल जाती हैं तो फिर पतली पतली उपधाराओं में बट जाती है, मतलब बहुत अलग अलग चीज़ों में नदियाँ मतलब उसकी सहायक नदी बन जाती है। इस प्रकार गुम्फित नदी प्रारूप का विकास होता है, जैसे कि आपको इस डायग्राम में दर्शाया गया है।
बाईं ओर गंडक नदी तथा दाईं ओर सोन नदी के गुम्फित प्रणाली खंड दर्शाने वाले उपग्रह चित्र दिखाया हुआ है। तीर के चिन्ह नदी प्रवाह की दिशा प्रकट करते हैं। भौम जल अंडरग्राउंड वाटर। भौम जल यहाँ एक संसाधन के रूप में वर्णित नहीं है, ये एक संसाधन नहीं है, बल्कि यहाँ भौम जल का अपरदन के कारण के रूप में और उसके द्वारा निर्मित स्थलों के रूप में इसका वर्गीकरण किया गया है। जब चट्टानें पारगम्य, कम संघनन हो, अत्यधिक जोड़े व दरार वाली हो तो धरातल जल का अंतःसरण आसान हो जाता है। लंबवत गहराई पर जाने के बाद जल धाराएँ के नीचे चट्टानों की संधियाँ छिद्रों व संतरण तल से होकर क्षैतिज अवस्था में प्रारंभ होने लग जाता है तथा करता है। जल का ये क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर प्रवाह की चट्टानों में अपरदन का कारण होता है। भौमजल में पदार्थों के परिवहन द्वारा बने स्थल रूप महत्वहीन होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसी कारण भूमिगत जल का कार्य सभी प्रकार की चट्टानों में नहीं देखा जा सकता। मतलब ये भूमि, भूमिगत जो जल है वो कई चट्टानों में आप देख ही नहीं सकते, लेकिन ऐसी चट्टानें जहाँ पे चूना पत्थर, डोलोमाइट जिनमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अत्यधिक पाई जाती है, प्रधानता होती है, मतलब उसमें पाई जाती है, उनमें धरातल व भौम जल रासायनिक प्रक्रिया द्वारा घोलीकरण व अवक्षेपण अनेक स्थल रूपों में विकसित करते हैं। ये दो प्रक्रिया होती है, घोलीकरण व अवक्षेपण। ये तो चूना पत्थर डोलोमाइट चट्टानों में अलग अलग अन्य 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 चट्टानों के साथ अंतरास्त्रित पाई जाती है, देखने को मिलती है। इसी प्रकार किसी भी चूना पत्थर, लाइमस्टोन या डोलोमाइट चट्टानों के क्षेत्र में भौम जल द्वारा घुलन प्रक्रिया और इसके और उसके निक्षेपण प्रक्रिया से बने ऐसे स्थलों को कास्ट टोग्राफी स्थलीकृति के नाम से जाना जाता है। ये एक एड्रियाटिक सागर के साथ बाल्कन कास्ट क्षेत्र में उपस्थित लाइमस्टोन चट्टानों पर विकसित स्थलीकृति पर आधारित होता है। इसी प्रकार जैसे कि डायग्राम में दिखाया गया है कि यह विलयन रंध्र है जो कि जाल जाल प्रकार की होती है और ये है हमारा घोल रंध्र, ठीक है, और नीचे वाला निपाती रंध्र, ठीक है प्यारे बच्चों। तो इस डायग्राम को एक बार नज़र जरूर से देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा अपरदनात्मक और निक्षेपणात्मक दोनों ही प्रकार के स्थल रूप कास्ट स्थलीकृत की विशेषता दर्शाते हैं। अपरदित स्थलीय रूप कुंड मतलब पोल, घोल रंध्र मतलब सिंक होल्स, लैपिस और चूना पत्थर चबूतरे, लिमस्टोन है प्रिवेंट्स, ठीक है। चूना पत्थर चट्टानों के तल पर घुलने द्वारा क्रिया द्वारा छोटे व मध्य आकार के छोटे छोटे गतों का निर्माण करता है, छोटे छोटे सागर का निर्माण करता है, जिनके विलयन पर इन्हें विलयन रंध्र स्वेलो होल्स कहते हैं, ठीक है। तो आपसे एक नंबर के क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि स्वेलो होल्स या विलयन रंध्र किसे कहा जाता है।
घोल रंध्र कार्स्ट क्षेत्रों में बहुतायत में पाए जाने वाले घोल रंध्र एक प्रकार के छिद्र होते हैं, मतलब एक प्रकार के छिद्र से बने होते हैं, जो ऊपर से वृत्त आकार के नीचे की क्या आकृति के देखने को मिलते हैं और इनका क्षेत्रीय विस्तार कुछ वर्गों मीटर से हेक्टेयर तक तथा गहराई आधा मीटर तीस मीटर या उससे अधिक होती है। इनमें से कुछ का निर्माण अकेले घुलन प्रक्रिया द्वारा होता है और कुछ अन्य पहले घुलन प्रक्रिया द्वारा देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको चित्र में दर्शाया गया है। आइए आगे बढ़ते हैं। देखने को मिलता है। अगर इन घोल रंध्रों के नीचे बने कंदराओं और छत की ध्वस्त हो जाए, मतलब फिनिश हो जाए, ख़त्म कर दिए जाए, तो ये छिद्र, ये बड़े छिद्र ध्वस्त यानी पात रंध्र कोलैप्स सिंक के नाम से जाने जाते हैं। किस नाम से जानते हैं बच्चों? कोलैप्स सिंक के नाम से। अधिकतर घोल रंध्र ऊपर से अपरिदित पदार्थों के जमने और ढक जाते हैं और उथले जल कुंड जैसे प्रतीत होते हैं। ध्वस्त घोल रंध्रों को डोलाइन भी कहा जाता है। ध्वस्त रंध्रों की अपेक्षा गोल रंध्र अत्यधिक समय में संख्या में देखने को मिलते हैं। ये बहुत ज़्यादा जो ध्वस्त हो जाते हैं, जिनमें छिद्र पाए जाते हैं, वो अत्यधिक संख्या में देखने को मिलते हैं। सामान्यतः धरातलीय प्रवाहित जल घोल रंध्रों व विलयन रंध्रों से गुजरता हुआ प्रतीत होता है। अंतर्भूमि नदियों के रूप में विलीन हो जाती है और वह कुछ दूरी के पश्चात किसी कंदरा से भूमिगत नदी के रूप में फिर निकल जाती है। और जब ये घोल रंध्र डोलाइन इन कंदरों की छतों के गिरने से या पदार्थों के संकलन द्वारा आपस में यह मिल जाते हैं। लंबी तंग विस्तृत, लंबी तंग विस्तृत और खाइयों द्वारा बनते हैं। इन्हें हम घाटी रंध्र मतलब वेली सिंक या युवाला कहते हैं। तो आपसे पूछ सकते हैं आपके इलेवेंथ क्लास के चैप्टर में, चैप्टर नंबर सेवन में कि घाटी रंध्र किसे कहते हैं। धीरे धीरे चूना युक्त चट्टानों के अधिकतर भागों में इन गत्य खाइयों में हवाले हो जाते हैं। पूरे क्षेत्र में अत्यधिक अनियमित पतले व नुकीले कटिक आदि रह जाते हैं, जिन्हें हम लैप्सी के नाम से जानते हैं। इन कटकों या लैप्सी का निर्माण चट्टानों की संध्या में बिल्कुल भिन्न घुलन प्रक्रिया द्वारा होता है। कभी कभी लैपिस के विस्तृत क्षेत्र समतल चूना युक्त चबूतरों में परिवर्तित हो जाते हैं। इसी प्रकार कंदारियाँ मतलब केव्स, ऐसे प्रदेश जहाँ पे चट्टानों के आंतरिक शस्त्र होती हैं, जैसे शैल, बालू, पत्थर, क्वाजाइट, और इनके बीच में अगर चूना पत्थर व डोलोमाइट चट्टानें हो तो जहाँ पर संघनन चूना पत्थर चट्टानों के शस्त्र हो और वहाँ प्रमुखता कंदरों का निर्माण देखने को मिलता है। पानी, दरार व संधियों से रिसकर शैल संतरण के साथ क्षैतिज अवस्था में देखने को मिलता है। इसी तल संतरण के संतरण के सहारे चूना चट्टानें घुलती हुई प्रतीत होती है। लंबे एवं तंग विस्तृत रिक्त स्थान बनते हैं, जिन्हें कंदराएँ कहा जाता है। कभी कभी विभिन्न स्तरों पर कंदराओं का एक जाल या बन जाता है, जो चूना पत्थर चट्टानों के तल व उनके बीच में संस्तरित चट्टानों पर यह निर्भर करता है। उसी के पश्चात कंदराओं का एक खुला मुख होता है, जिसमें कंदरा सरिताएँ बाहर निकलती है। ऐसी कंदराएँ जिनके द्वारा सिरे खुले हो, उसे हम सुरंग कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? सुरंग के नाम से जाना जाता है। तो आइए बताएँ, आपने कभी सुरंग देखा है? जिन बच्चों ने सुरंग देखा है तो कमेंट बॉक्स में हाँ बोले, या उनके साथ बचपन में खेला हो छुपन छुपाई। तो आइए स्टार्ट करते हैं। निक्षेपित स्थल रूप। अधिकतर निक्षेपित स्थल रूप कंदारों के भीतर ही निर्मित होती है, कंदारों के अंदर ही देखने को मिलती है। चूना पत्थर चट्टानों में मुख्य रासायनिक कैल्शियम कार्बोनेट है, जो कार्बन युक्त जल वर्षा जल में घुला हुआ देखने को मिलता है। इसमें शीघ्रता से ही घुल जाता है, ये बहुत जल्दी ही इसमें घुलता हुआ प्रतीत होता है। जब इस जल का वाष्पीकरण होता है तो घुले हुए कैल्शियम कार्बोनेट का निक्षेपण हो जाता है। जब चट्टानों की छत से छत से जल वाष्पीकरण के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त हो जाती है तो कैल्शियम कार्बोनेट के चट्टानों धरातल पर टपकने की निक्षेपण हो जाती है। स्टैलेक्टाइट्स, स्टैलेग्माइट और स्तंभ। स्टैलेक्टाइट विभिन्न मोटाई के लटकते हुए स्तंभ हिमस्पंद जैसी होती है। यह आधार पर या कंदर की छत के देखने को मिलती है। इसके पास ही बहुत मोटी होती है और अंत के छोर पर यह पतली देखने को मिलती है। ये अनेक आकारों में देखने को मिलती है। स्टैलेग्माइट कंदारों के फर्श से ऊपर की तरफ बढ़ती है। वास्तव में ये स्टैलेग्माइट होती है। और इसके पश्चात ये कंदराओं की छत में धरातल पर टपकने की चूना मिश्रित जल से बनती है। स्टेलेक्टाइट के ठीक नीचे पतले पाइप के आकृति से ये बने होते हैं और नीचे की स्थिति इनकी बहुत पतले पाइप से बनी होती है। स्टैलेग्माइट एक स्तंभ के रूप में, एक स्तंभ के रूप में आपको देखने को मिलता है। यह स्तंभ एक चपटी तश्तरीनुमा आकार की समतल व क्रेटरनुमा गड्ढे के आकार में विकसित हो जाती है। विभिन्न चट्टान में मोटाई के स्टैलेग्माइट और स्टैलेक्टाइट से मिलने के स्तंभ कंद्र स्तंभ बनाते हैं। कार्स्ट प्रदेशों में कुछ अन्य अपेक्षाकृत छोटे स्थलीय रूप व आकृतियाँ भी पाई जाती है, जिन्हें हम स्थानीय नामों से जाना जाता है।
हिमनद क्या है तो क्या बता सकते हैं? पृथ्वी पर परत के रूप में हिम प्रवाह या पर्वतीय ढालों से घाटियों में रेखिक प्रवाह के रूप में बहते हिम संहिति को हम हिमनद कहते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हिमनद क्या है। महाद्वीपीय हिमनद या गिरिपद हिमनद वे हिमनद होते हैं जहाँ पर समतल क्षेत्र पर हम हिम परत के रूप में फैले हुए प्रतीत होते हैं। पर्वतीय या घाटी हिमनद वह हिम हिमनद है जो पर्वतीय ढालों में बहते हैं। प्रवाहित जल के विपरीत हिमनद प्रवाह बहुत धीमी हो जाते हैं। हिमनद प्रतिदिन कुछ सेंटीमीटर या इससे कम देखने को मिलता है। इससे लेकर कुछ मीटर तक प्रवाहित हो सकते हैं। हिमनद की मुख्यतः गुरुत्व बल के कारण गतिमान होते हैं। हमारे देश में भी अनेक हिमनद है जो हिमालय पर्वतीय ढालों से घाटी पर बहते हैं। उत्तरांचल, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के उच्च प्रदेशों में कुछ स्थान पर इन्हें देखा जा सकता है। क्या आप जानते हैं कि भागीरथी जो नदी है उस पर भागीरथी नदी पर उद्गम गंगोत्री हिम हिमनद का अग्रभाग गोमुख है। वास्तव में अलकनंदा की नदी का उद्गम अलकापुरी हिमनद से होता है, पर देवप्रयाग के निकट अलकनंदा व भागीरथी के मिलने पर यहाँ से इन्हें गंगा के नाम से जाना जाता है। हिमनद से प्रबल अपरदन होता है, जिसके कारण इसके इसके अपने भार से उत्पन्न घर्षण होता है। इसके अपने भार से वो घर्षण उत्पन्न होता है। हिमनद द्वारा कर्षित चट्टानें पदार्थ, बड़े गोलाश्म व शैलखंड इसके तल में इसके साथ घसीटते जाते हैं। घाटी के किनारे पर अपघर्षण व घर्षण द्वारा अत्यधिक अपरदन होता है। हिमनद अपक्षय रहित चट्टानों का भी प्रभावशाली अपरदन देखने को मिलता है, जिससे ऊँचे पर्वत छोटी पहाड़ियाँ व मैदानों में परिवर्तित हो जाते हैं। हिमनद के लगातार संचालित मतलब उसका लगातार बहने से हिमनद मलबा हटता जाता है और विभाजित विभाजक नीचे हो जाता है। कालांतर में ढाल इसके निम्न हो जाता है और हिमनद की संचलन शक्ति समाप्त हो जाती है। हिमनद का खिसकना, आपने सुना होगा कि हिमनद का खिसकना। निम्न पहाड़ियों व निक्षेपित स्थलों द्वारा एक हिमानी क्षेत्र आउटवॉश प्लेन रह जाता है, जैसे कि 7.13 चित्र और सत्रह सात पॉइंट चौदह हिमनद के ऊपर अपरदन व निक्षेपण से निर्मित स्थल को दर्शाता है, जिसका वर्णन अगले अनुच्छेद में किया जाएगा। अपरदित स्थल रूप क्या है? सर्क। हिमानीकृत पर्वतों भागों में हिमनद द्वारा उत्पन्न स्थल रंध्रों में सर्क सर्वाधिक महत्वपूर्ण होते हैं। अधिकतर सर्क हिमनद घाटियों के शीर्ष पर पाए जाते हैं और एकृत एकत्रित हिम पर्वतीय क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। ये सर्क को कटाई कहते हैं। सर्क गहरी, लंबी, चौड़ी गत वाली होती है, जिनकी दीवारें तीव्र ढाल वाली सीधी या अवतल होती है। हिमनद के पिघलने पर जल से भरी झील भी प्राय इन गतों में देखने को मिलती है। इन झीलों को हम सर्क झील या टार्न झील के नाम से जाना जाता है। आप में से मिले हुए दो या दो से अधिक सर्क सीढ़ीनुमा क्रम में दिखाई देते हैं। होन या गिरिभंग और सिरेडेड कटक। सर्क सर्क के शीर्ष पर अपरदन होन से निर्मित होते हैं। यदि तीन या अधिक विकिरणित हिमनद निरंतर शीर्ष पर देखने को मिलते हैं। इसके पश्चात तब तक अपरदन जारी रहे जब तक उनके तल आपस में मिल ना जाए एवं तीव्र किनारों वाली नुकीली चोटी निर्माण होती है, जिन्हें हम हॉर्न के नाम से जानते हैं। लगातार अपरदन के सर्क दोनों तरफ़ की दीवारें तंग हो जाती हैं। इसके आकार कंघी आर के समान कटकों के रूप में हो जाता है, जिन्हें अरेत या तीक्ष्ण कटक कहा जाता है। इनका ऊपरी भाग नुकीला होता है और बाहरी भाग टेढ़ा मेढ़ा देखने को मिलता है। इन कटकों का चढ़ना प्राय असंभव होता है। अल्प्स पर्वत सबसे ऊँची चोटी मैटरहॉर्न तथा हिमालय पर्वत की सबसे ऊँची चोटी एवरेस्ट होती है। तो आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन में, एसएससी जैसे क्वेश्चन में भी आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि अल्प्स पर्वत सबसे ऊँची चोटी है मैटरहॉर्न की, और हिमालय की कौन सी है? एवरेस्ट पर्वतमाला। आपने एवरेस्ट के नाम तो सुना ही होगा, बट मैटरहॉर्न का नाम कई अधिकतर बच्चों ने नहीं सुना। तो ये सब आपको याद करना है कि यह होन जो सर्क अवशेष अपरदन से निर्मित होती है, कहाँ से निकलती है? सर्क से। इसके पश्चात हिमनद घाटी गत हिमानीकृत घाटियाँ गत की भांति होती है, जो आकार में अंग्रेजी के अक्षर यू जैसी होती है, जिनके तल चौड़े व किनारे चिकने व ढाल तीव्र होते हैं। घाटी पर घाटी में मलबा बिखरा होता है अथवा हिमोढ़ मलबा दलदली रूप में देखने को मिलता है और दिखाई देता है। चट्टानी धरातल पर झील भी उभरी हुई अथवा ये झीलें घाटी में उपस्थित जिमोड़ मलबे से बनती है। मुख्य घाटी एक तरफ या दो तरफ ऊंचाई पर लटकती घाटियाँ हैंगिंग वैली के नाम से जानी जाती है। किस नाम से जानते हैं? हैंगिंग वैली के नाम से यह जाना जाता है।
इन लटकती घाटियों के तल जो मुख्य घाटी से खुलते हैं, इन्हें विभाजित क्षेत्र में कट जाने से त्रिकोण रूप में नजर आते हैं। बहुत गहरी हिमनद गर्त जिनमें समुद्री जल भरा होता है, जो समुद्री तटरेखा पर होती हैं, उन्हें फियोर्ड के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं? फियोर्ड के। ये नदियों पर हिमनदी घाटियों में आधारभूत अंतर क्या होता है, क्या आप बता सकते हैं? तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। निक्षेपित स्थल रूप पिघलते हुए हिमनद के द्वारा मिश्रित रूप में भारी व महीन पदार्थों का निक्षेप जलोढ़ हिमनद ग्लेशियम व रूप से जाना जाता है। इन निक्षेप अधिकतर चट्टानों, टुकड़े नुकीले या कम नुकीले आकार के देखने को मिलते हैं। इसके पश्चात इसके पश्चात हिमनद के तल किनारों या छोर पर बर्फ पिघलने से सरिताएं बनती है। कुछ मात्रा में शैल मलबा इस पिघले जल में बनी सरिता में प्रभावित होकर निक्षेपित होता है। हिमनद जलोढ़ निक्षेपण हिमानी शैल आउटपुश कहलाता है। क्या कहलाता है? हिमाद्री घोत कहलाता है। हिमोढ़ निक्षेप के विपरीत हिमालय घोत स्थलीकृत व वर्गीकृत होता है, जिसे हिमनद या अपेक्षित चट्टानों टुकड़े गोल किनारों वाले होते हैं, जो कि सेवन पॉइंट चौदह में हिमनद क्षेत्रों में मुख्यतः निक्षेपित स्थलकृति द्वारा दर्शाया गया है। हिमोढ़ क्या है? हिमोढ़ हिमनद टिल के या गोलाश में मृत्यु के जमाव की लंबी घटकें होती है। इसके पश्चात इसे टर्मिनल मोरियंस हिमनद के अंतिम भाग में मलबे के निक्षेपण से बनी ये लंबी कटकी होती है। पार्श्वीय हिमोढ़ या हिमनद घाटी की दीवारें के समांतर यह निमृत देखने को मिलती है। उसके पश्चात पार्श्विक हिमोढ़ अंतर हिमोढ़ से मिलकर घोड़े की नाल या अंतरचंद्रकार कटक का निर्माण करती है, जैसा कि चित्र 7.13 में दर्शाया गया है। हिमनद घाटी के दोनों ओर अत्यधिक मात्रा में पार्श्विक हिमोढ़ पाए जाते हैं। इस हिमोढ़ की उत्पत्ति पूर्णतः आंशिक रूप से हिमानी जल द्वारा होती है, जो कि इस जलोढ़ को हिमनद के किनारों पर धकेलती हुई प्रतीत होती है और कुछ घाटी हिमनद तेजी से पिघलती हुई और घाटी के तल पर हिमनद पर देखने को मिलती है। टिल को एक परत के रूप में अवस्थित किया जाता है, इसके रूप में छोड़ देते हैं। ऐसी अवस्थित व भिन्न मोटी के निक्षेपण तलीय या तलस्थित ग्राउंड हिमोढ़ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चों? हिमोढ़। घाटी के मध्य में पार्श्वीय हिमोढ़ के साथ साथ हिमोढ़ मिलते हैं, जिन्हें मध्यस्थ हिमोढ़ कहा जाता है। ये पार्श्व एवं हिमोढ़ अपेक्षा कम स्पष्ट होते हैं, कम देखने को मिलते हैं। कभी कभी मध्य मध्यस्थ हिमोढ़ व तल स्थल के अंदर में पहचानना कठिन हो जाता है कि उनमें क्या डिफरेंस होता है।
एस्कर। ग्रीष्म ऋतु में हिमनद के पिघलने से जल हिमतल के ऊपर से प्रभावित होता है अथवा इसके किनारों में रिसता है। बर्फ़ के छिद्रों से नीचे प्रभावित होता है। यह जल हिमनद के नीचे एकत्रित होकर बर्फ़ के नीचे व नदी धारा द्वारा प्रभावित होता है। ऐसी नदियाँ नदी घाटी के रूप में बर्फ़ के किनारे वाले तल में प्रभावित होती है। ये जल जलधारा उनके अपने साथ बड़े गोलाश्म, चट्टाने, टुकड़े जैसे छोटे छोटे मलबे भाग कर लाती है और हिमनद के नीचे इस बर्फ़ की घाटी में जमा हो जाती है। ये बर्फ़ पिघलने के बाद एक वर्गाकार कटक के रूप में मिलती है, जिन्हें हम एस्कर कहा जाता है। जो छोटे छोटे मलबे बनाकर एक बहा कर ले आती है, उसे हम एस्कर के नाम से जाना जाता है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब यहाँ से पढ़ेंगे हम नेक्स्ट थर्ड chapter में, हमारा थर्ड पार्ट में, ठीक है। थर्ड लेक्चर में मैं आपको मिलती हूँ इसके साथ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you watching my YouTube channel Shiksha with Asha. यदि आपको मेरा लेक्चर पसंद आता है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you so much.